माफिया अतिक एहमत की पुलिस इरासत के दोरान हुई हत्या पर देश भर में कई नेता सवाल उठा रहे हैं सरे राह हुई इस हत्या को विदेशी मीडिया ने भी कवर किया है अधिकतर विदेशी मीडिया संस्थानों ने हेडिंग में अतीक एहमत के लिए पूर्व सांसद शब्द का इस्तमाल किया है साथी लाइव टीवी पर हुई हत्या को हाइलाइट किया है कई संस्थानों ने हत्या के दोरान आरोपियों दोरा लगाई गए जैश रिराम के नारों का भी जिक्र किया है 15 अप्रेल को प्रियागराज में पुलिस एरासत के दोरान अतीक और उसके भाई अश्रफ की गोली मार कर हत्या हुई थी जेल में उम्रकैद की सजा काट रहे पूर्व सांसत अतीक एहमद और उसके भाई अश्रफ एहमद पुलिस एरासत में थे जब तीन हमलावरों ने उन पर 20 राउंड फाइरिंग की दोनों भाईयों की मौके पर ही मौत हो गई हत्या के आरोपियों ने फाइरिंग के तुरंत बाद पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया इसमें से एक ने जैश्री राम का नारा लगाया जो नारा मुस्लिमों के खिलाफ हिंदू राश्टरवादियों के लिए युद्ध घोश बन चुका है गारजियन ने अतीक की सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की गई याचका कावी जिक्र किया जिसमें उसने अपनी जान को खत्रा बताया था साथ ही लिखा है उत्तर प्रदेश पुलिस का अपरादियों के एक्स्ट्रा जुडिशियल एंकाउंटर करने में रिकॉर्ट कुख्यात है इसमें वे दावा करते हैं कि अपरादी ने हिरासत से भागने की कोशिश की या अधिकारियों पर पहले गोली चलाई पिछले 5 सालों में उत्तर प्रदेश में 9000 से ज़्यादा पुलिस एंकाउंटर हुए जिसमें 150 से ज़्यादा लोग मारे गए जर्मन मीडिया डॉचे वेले ने शिर्शक दिया है भारत पूर्व सांसद उसके भाई की लाइब टीवी पर गोली मार कर हत्या DW ने लिखा है कि पूर्व भारतिय सांसद और उसके भाई की लाइब टीवी पर गोली मार कर हत्या कर दी गई जब पुलिस उन्हें मेडिकल जांच के लिए ले जा रही थी यह हमला उत्तरी शहर प्रियाग राज में हुआ है गटना के टीवी फुटेज में दिखता है कि अपरादी हमले के बाद हिंदू नारे लगा रहे है DW ने यह भी लिखा कि दोनों पीडित भारत के मुस्लिम अनसंख्यक समदाय से थे हलाकि अधकारियों ने इसकी पुष्टी नहीं की है कि यह हमला किसी संपरदायवाद से प्रेरित था आगे यह भी लिखा गया है कि अतीक एमद और उसका भाई भाई भारत के आपरादिक जगत में पूरी तरह से घुसा हुआ था एमद के खिलाफ सौ से ज़्यादा केस दर्ज थे कतर के मीडिया नेटवर्क अलजजीरा ने शीर्शक दिया है भारत में पूर्विसांसत अतीक एमद उसके भाई की लाइव टीवी पर गोली मारकर हत्या अलजजीरा ने लिखा है कि किडनेपिंग के आरोपी पूर्विसांसत और उसके भाई की पुलिस इरासत के दोरान हत्या से उत्तर प्रदेश में कानून विवस्ता पर सवाल उठ रहे है अतीक एमद ने पिछले महिने ही भारत की शीर्स अदालत में याचका दाखिल कर कहा था कि उसकी जान खत्रे में है उसके वकील विजय मिश्टा ने कहा था कि गोली बारी अचंबित करने वाली है यह साफ है कि पुलिस उसके क्लाइंट की सुरक्षा करने में फेल रही है अलजजीरा ने उत्तर प्रदेश में हाल के साल में हुए पुलिस एंकाउंटरों का भी जिक्र किया है इसके मुताबिक 2019 में सैयुक्त राष्ट संग यानी यूएन के विशेशग्यों ने उत्तर प्रदेश में पुलिस एंकाउंटर को लेकर चेताया था स्टोरी में भारत के राजनेताओं पर दर्ज सैकलो केस की भी चर्चा की गई है आगे लिखा है कि 2017 में बीजेपी की सरकार आने के बाद यूपी के मुख्यमंतरी यूगी यादितनात के खिलाफ केस दर्ज वापस ले लिए गए थे बिटिश मेडिया बीबीसी ने शीर्शक दिया है अतिक एमद पूर्व भारतिय सांसद और उसके भाई की लाइव टीवी पर हत्या बीबीसी ने खबर में लिखा है कि अतिक एमद को प्रियागराज में गूली तम मारी गई जब वहें पुलिस हिरासत के दौरान पत्रकारों से बात कर रहा था पिछले दो दशकों से जादा समय में अतिक एमद के खिलाफ हत्या अपहन और रंगदारी के दरजनों मामले दरज हुए थे एक स्थानी कोट ने एक अपहन के मामले में उसे और दो अन्य लोगों को उम्रकैद की सजा सुनाई थे BBC ने अतिक एमद के बेटे असद की पुलिस एंकाउंटर में हुई मौत का भी जिक्र किया है साथ ही लिखा है कि अतिक ने कुछ दिन पहले पुलिस से अपनी जान के खत्रे का दावा किया था विशेशक्यों ने सवाल खड़े किये हैं कि मीडिया और पुलिस के सामने कैसे एक व्यक्ती को मारा जा सकता है BBC ने अपनी स्टोरी में अतिक एहमद के आपरादिक इतिहास को भी बताया है इसी तरह कई और मीडिया संस्थानों ने अंतरराष्टिय समाचार एजेंसियों के हवाले से इसका गटना को कवर किया है उमेश पाल हत्याकांड मामले में पूछताच के लिए यूपी पुलिस अतिक को गुजिरात की साबरमती जेल से प्रियाग राज ले कर आई थी कुछ दिन पहले भी उमेश पाल अपहन केस में यूपी पुलिस उसे प्रियाग राज ले कर आई थी तब उसने सुप्रीम कोट से अपनी सुरक्षा की मांग की थी अतिक ने याच का दायर कर अपनी जान को खत्रा बताया था लेकिन कोट ने उसकी याच का खारिच कर दी थी फिलाल उत्तर प्रदेश सरकार ने अतिक और उसके भाई की हत्या की जांच के लिए एक न्यायक आयोग का गठन कर दिया है मेरा नाम उदेवटनागर आपके लिए है जानकारी जुटाइटी मेरे साथी साकीत ने और आप देख रहे हैं दिललन्टो